दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि आप confirm ticket app से आप जो है train ticket kaise book कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी अपने मोबाइल से confirmtkt app से अगर आप जो है ऑनलाइन train ticket book करना चाहते हो तो गाइस आज के इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ, जिससे कि दोस्तों बड़ी आसानी से आप confirmtkt app से आप train ticket book कर पाओगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गाइस आपको प्ले स्टोर में जाना और प्ले स्टोर में जाने के बाद confirmtkt एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड कर लेना है। आपको सिंपली इस वाली confirmtkt app को प्ले स्टोर से आपको डाउनलोड कर लेना है। इस ऐप को डाउनलोड करने के बाद सिंपली आपको अपने मोबाइल में confirmtkt एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। जैसे आप confirmtkt app को ओपन करोगे, इसके बाद आपको इसे कम्प्लीटली ओपन होने देना है। यहाँ पर IRCTC authorised partner application है, इस वाली एप्लीकेशन को आपको ओपन करने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको इसका यूज़र इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर आपको जो है IRCTC trains का ऑप्शन मिल रहा है, इसके बाद फ्लाइट और बस, बस का ऑप्शन यहाँ पर आपको शो कर रहा है। तो सिंपली गाइस आपको IRCTC trains वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एंटर फॉर्म और एंटर टू का ऑप्शन शो करा है। तो गाइस जहाँ से जहाँ तक आपको जर्नी करनी है सिंपली यहाँ पर आपको जो है अपना स्टेशन यहाँ पर आपको डाल देना है। जहाँ से गाइस आप जर्नी स्टार्ट करना चाहते हो, जहाँ से train ticket book करना चाहते हो, एंटर फ्रॉम में वहाँ पर आपको डालना है। इसके बाद गाइस आपको जो है जहाँ तक आपको जाना है सिंपली यहाँ पर एंटर टू में आपको उस स्टेशन को डाल देना है। तो सिंपली एंटर फ्रॉम पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर गाइस मैं जो है यहाँ पर मैं अहमदाबाद से यहाँ पर जो है सूरत तक यहाँ पर train ticket book कर लेता हूँ। तो यहाँ पर गाइस मैं जो फर्स्ट में यहाँ पर अहमदाबाद जंक्शन मैंने यहाँ पर सेलेक्ट किया। इसके बाद एंटर टू में गाइस आपको जहाँ तक जाना है सिंपली यहाँ पर आपको उस जंक्शन को यहाँ पर आपको सर्च करना है, उस सिटी स्टेशन यहाँ पर आपको सर्च करना है। तो फिलहाल यहाँ पर मैं मुझे जो है सूरत तक जाना है तो मैं यहाँ पर सूरत यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर आपको किस डेट पर आपको ट्रैवल करना है यहाँ पर आपको जो है अपना डेट चूज़ कर लेना है। तो यहाँ पर डेट शो करा है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है इस कैलेंडर वाले ऑप्शन पर क्लिक करना और इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर कैलेंडर ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर आपको अपना डेट चूज़ करना है, किस डेट पर आप जर्नी करना चाहते हो यहाँ पर आपको अपनी डेट सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पर गाइस मैं 24 यहाँ पर अपनी जो है डेट सेलेक्ट कर लेता हूँ। 24 को मेरे, मेरे को जो है यहाँ पर सफ़र करना है तो मैंने यहाँ पर 24 जनवरी यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद सिंपली यहाँ पर आपको जो है ये बॉक्स ऑप्शन शो कर रहा है। तो इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर गाइस अगर आप जो है अगर आप बाई चांस अगर आप अपने ticket को कैंसिल करना चाहते हो तो यहाँ पर अगर आप चाहते हो कि आपको फुल रिफंड यानी पूरा आपको जो है रिफंड मिले आपका जितना भी ticket का प्राइस होगा, तो यहाँ पर आप इस ऑप्शन को टिक कर सकते हो। अदरवाइज़ यहाँ पर आप इसे अनटिक कर सकते हो। फिलहाल मैं टिक कर लेता हूँ। इसके बाद आपको सर्च ट्रेन्स वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है।
इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपने जो भी जो है स्टेशन सेलेक्ट करा है, जहाँ से जहाँ तक आप सफ़र करना चाहते हो, जो रूट आपने चूज़ करा उस रूट पर जितनी भी ट्रेन होंगी वो सभी जो डेट आपने चूज़ करी है उस डेट की सारी ट्रेन्स आपको देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हो सारी ट्रेन्स आपको यहाँ पर शो हो जाती है और यहाँ पर ऊपर की ओर आपको डेट शो करेगी। तो मैंने यहाँ पर ट्वेंटी जनवरी यहाँ पर चूज़ करा तो यहाँ पर ये डेट शो करी है। इसके बाद नीचे की ओर आप देख सकते हो ट्रेन नंबर और ट्रेन का नेम यहाँ पर शो कर रहा है और ट्रेन नंबर, ट्रेन ट्रेन का डेट और यहाँ पर आपको जो है टाइमिंग भी शो करेगा। जिस टाइम पर जो है आपने जो भी स्टेशन चूज़ करा उस स्टेशन से ट्रेन कितने बजे निकलेगी वो सब कुछ यहाँ पर जो है आपको टाइमिंग वगैरह शो हो जाता है। नीचे की ओर आपको जो है ट्रेन सारी की सारी ट्रेन आपको मिल जाती है। तो अब गाइस यहाँ पर आपको train ticket kaise book करना है, किस तरीके से आपको सीट की अवेलेबिलिटी आपको चेक करनी है। तो गाइस यहाँ पर आप देखते हो इस फर्स्ट वाली ट्रेन में यहाँ पर स्लीपर में सीट अवेलेबल है। इसके अलावा यहाँ पर थर्ड एसी में यहाँ पर सीट अवेलेबल है। इसके बाद टू एसी में यहाँ पर जो है वेटिंग लिस्ट यहाँ पर शो कर रहा है। तो गाइज़ यहाँ पर अगर आपको जो है स्लीपर क्लास में अगर आपको train ticket book करना है तो एस एल आप चूज़ कर सकते हो। लेकिन अगर आपको थ्री टी आर ए सी में यहाँ पर जो है आपको ticket book book करना है तो थ्री ए आप सिलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद आपको जो है सेकेंड ए सी में आपको बुक करना है तो टू ए आप चूज़ कर सकते हो। इस तरीके से यहाँ पर ट्रेन के अलग अलग क्लास आपको अलग अलग आपको जो है कोचेस मिल जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर नीचे की ओर और भी ट्रेन आपको शो हो जाती है। आपको जिस भी ट्रेन में आपको ticket book करना है यहाँ पर ट्रेन का नेम आप देख सकते हो, नंबर यहाँ पर आपको मिल जाएगा और टाइमिंग भी आपको शो हो जाएगा। तो फिलहाल यहाँ पर मैं जो है स्लीपर में यहाँ पर मुझे जो है ticket book करना है तो सिंपली यहाँ से मैं जो है अपना जो है ticket यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो फिलहाल गाइज मैं यहाँ पर जो है इस वाली ट्रेन में यहाँ पर ticket चूज़ कर लेता हूँ। सिंपली मैं स्लीपर में इस वाली जो है यहाँ पर गाइज अगर आपको जो है आपने जो भी डेट चूज़ करी उस डेट पर ticket वेटिंग लिस्ट यहाँ पर शो करता है, डब्ल्यू एल करके यहाँ पर शो करता है, यानी आपका जो है ticket वेटिंग लिस्ट में होगा। तो यहाँ पर अगर आपका अवेलेबल confirm ticket अगर आपको बुक करना है तो ए वी एल यानी अवेलेबल लिखा हुआ है, वहाँ से आप confirm ticket book कर सकते हो। अगर सीट अवेलेबल होगी तो वहाँ पर आपको confirm ticket मिल जाएगा। अदरवाइज़ यहाँ पर आप डेट सेलेक्ट करके देख सकते हो किस डेट पर ticket अवेलेबल है, अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर आप देख सकते हो। तो फिलहाल यहाँ पर मैं इस वाली ट्रेन में यहाँ पर जो है स्लीपर क्लास में यहाँ पर एक ticket सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। सिंपली गाइस आपको प्रोसीड ऑप्शन पर क्लिक करना है। सो यहाँ पर नंबर वेरीफाई करने के बाद यहाँ पर आपको जो है आप देख सकते हो यहाँ पर अलग अलग कोटाज यहाँ पर शो कर रहा है। तो यहाँ पर मैं स्लीपर यहाँ पर जो है मैं मैंने जो 24 जनवरी डेट चूज़ करी थी उस डेट पर मैं जो यहाँ पर ticket book करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर आप जिस भी डेट पर ticket आपको बुक करना है सिंपली डेट के आगे सिंपली आपको बुक ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे आप बुक पर क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको पैसेंजर डिटेल्स फिल करने का ऑप्शन मिलेगा। तो यहाँ पर आप जो है जेंडर चूज़ कर सकते हो। इसके बाद आपको अपना फुल नेम डालना, आपको अपनी एज डालनी है। इसके बाद बर्थ प्रेफरेंस में आएगा इस आप जो है प्रेफरेंस आप चूज़ कर सकते हो, जहाँ जिस टाइप की आपको सीट चाहिए वो यहाँ पर बर्थ प्रेफरेंस यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हो। इसके बाद गाइस आपको जो है नेशनलिटी में यहाँ पर आप इंडियन चूज़ कर सकते हो। इसके बाद गाइस आपको सिंपली सेव ऑप्शन पर क्लिक करना है।
सो यहाँ पर मैंने जो है एक पैसेंजर डिटेल यहाँ पर चूज़ कर लिया। इसके बाद गाइस आपके साथ कोई बच्चा वगैरह है तो यहाँ पर ऐड चाइल्ड पर क्लिक करने के बाद आप चाइल्ड को ऐड कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पर अगर आप एडल्ट और किसी पर्सन की अगर आप जो है पैसेंजर डिटेल्स ऐड करना चाहते हो तो ऐड एडल्ट पर क्लिक करने के बाद उसकी भी डिटेल्स यहाँ पर आप ऐड कर सकते हो। आपके साथ जितने भी जो है सफ़र कर रहे हैं, जितने भी train ticket आपको बुक करने हैं, उस हिसाब से यहाँ पर आप जो है अपने पैसेंजर डिटेल्स यहाँ पर आप फिल कर सकते हो। फिलहाल मुझे मैंने जो है एक ही ticket book करना है तो मैंने यहाँ पर जो है एक डिटेल्स यहाँ पर फिल कर ली है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है नीचे की ओर आने के बाद आपको जो है यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर शो करेगा और यहाँ पर आपको ईमेल आईडी आपको अपनी फिल कर लेनी है। सो, यहाँ पर मैंने अपनी ईमेल आईडी डाल दी है। इसके बाद गाइस अगर आपके पास कोई जीएसटी नंबर वगैरह है तो यहाँ पर आप ऐड डिटेल्स पर क्लिक करने के बाद जीएसटी नंबर डाल सकते हो। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे की ओर जो है यहाँ पर अगर आप जो है ट्रैवल इंश्योरेंस अगर आप लेना चाहते हो तो यहाँ से आप इसे टिक कर सकते हो, अदरवाइज इसे अनटिक भी कर सकते हो। इसके बाद आपको इन दोनों ऑप्शन को टिक करना है। इसके बाद प्रोसीड टू पेमेंट वाले ऑप्शन पर आपको सिंपली क्लिक करना है। तो इस तरीके से आपको अपनी डिटेल्स फिल कर लेनी है। पैसेंजर डिटेल्स वगैरह फिल करने के बाद प्रोसीड टू पेमेंट वाले जैसे ही आप ऑप्शन पर क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको IRCTC अकाउंट की आपको आईडी डाल देनी है। अगर आपने IRCTC अकाउंट नहीं बनाया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जो है लिंक मिल जाएगी, उस लिंक पर क्लिक करके आप जो है IRCTC अकाउंट कैसे बनाते हैं उस वीडियो को देख करके बना सकते हो। आपको अपनी IRCTC अकाउंट का यूज़र आईडी डालना है। इसके बाद गाइज ये नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। तो गाइज अपना IRCTC का यूज़र आईडी डालने के बाद जैसे आप प्रोसीड पर क्लिक करोगे, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर इस तरीके से आपकी जो है वेरीफाई कंफर्म हो जाएगा। इसके बाद आपको पेमेंट का ऑप्शन शो करेगा, तो आप जिस तरीके से पेमेंट करना चाहते हो यहाँ से आप अपना पेमेंट मेथड चूज़ कर सकते हो। यहाँ पर आपको गूगल पे का ऑप्शन मिल रहा है, इसके अलावा यहाँ पर फ़ोनपे का ऑप्शन है, अदर यूपीआई का ऐप्स का है, अपने एटीएम कार्ड क्रेडिट कार्ड से आप कर सकते हो, नेट बैंकिंग से भी आप कर सकते हो। तो फिलहाल गाइस यहाँ पर मैं जो है फ़ोनपे ऑप्शन को चूज़ करता हूँ। फ़ोनपे ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करोगे, इसके बाद यहाँ पर आपको पे वाले सिंपली ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना यूपीआई पिन डालना है और यूपीआई पिन डालने के बाद सिंपली आपको टिक पर क्लिक करना है और इस पर क्लिक करते ही यहाँ पर आपका जो है ticket कंफर्म हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ टाइम वेट करना है। सो यहाँ पर आप देख सकते हो पेमेंट सक्सेसफुल यहाँ पर कंफर्म हो चुका है और इसके बाद यहाँ पर कनेक्टिंग टू IRCTC यहाँ पर जो आपको कुछ टाइम वेट करना है। सो यहाँ पर आपको जो है IRCTC अकाउंट का यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है। इसके बाद ये जो कैप्चा शो करा है यहाँ पर आपको कैप्चा डालना है। इसके बाद सिंपली आपको सबमिट ऑप्शन पर सिंपली क्लिक करना है। तो गाइज इस तरीके से यहाँ पर वह अपने IRCTC अकाउंट का पासवर्ड और कैप्चा कोड फिल करने के बाद यहाँ पर आपका जो है ticket बुक हो जाएगा। सो यहाँ पर मोबाइल पर मैसेज भी आ चुका है और confirm ticket app से हमारा जो है train ticket बुक हो चुका है। तो इस तरीके से यहाँ पर आपको अपना train ticket शो हो जाएगा। और गाइज अगर आप अपने train ticket को जो है डाउनलोड करना चाहते हो तो यहाँ पर आपको डाउनलोड ticket वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद परमिशन को अलाउ करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना फोल्डर चूज़ करना है जिस फोल्डर में आपको डाउनलोड करना है। इसके बाद सिंपली आपको जो है सेव ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपका train ticket डाउनलोड हो जाएगा।
सो यहाँ पर हमारा जो है train ticket डाउनलोड हो चुका है। कुछ इस तरीके से आपको अपना train ticket शो करेगा। इसके बाद गाइस जब भी आप ट्रेन में आप सफ़र करोगे तो वहाँ पर टीटी अगर आपको चेकिंग करने आता है तो वहाँ पर अपना train ticket दिखा सकते हो। तो इस तरीके से आप इस train ticket को डाउनलोड कर सकते हो। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर व्हाट्सअप पर क्लिक करने के बाद व्हाट्सअप पर आप अपने ticket को शेयर कर सकते हो और यहाँ पर अपनी ticket की डिटेल्स आप देख सकते हो। यहाँ पर ट्रेन का आपको जो है किस टाइम पर जो है ट्रेन आपके जो है अपने जहाँ से train ticket book करा है, जो भी स्टेशन से आपने train ticket सफ़र आप स्टार्ट करना चाहते हो वहाँ पर ट्रेन कितने बजे आएगी वो टाइम आपको मिल जाएगा और कब तक आपको जो आपको जहाँ तक जाना है वो वहाँ पर आपको कब तक छोड़ेगी आपको वो टाइम आपको मिल जाएगा। इसके अलावा दोस्तों नीचे की और आपको जो है पैसेंजर स्टेटस में गाइस आप अपने ticket का करंट स्टेटस आप देख सकते हो। यहाँ पर जो है confirm ticket यहाँ पर शो करा है। इसके बाद कोच आप देख सकते हो एस फाइव में ticket book हुआ है और यहाँ पर जो है सीट नंबर आप देख सकते हो। इसके बाद बर्थ यहाँ पर आप देख सकते हो। इसके अलावा नीचे की ओर आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं और यहाँ पर अपनी ticket की प्राइस वगैरह यहाँ पर आप देख सकते हो। तो यहाँ से गाइज आपको जो है बैक आ जाना है और इसके बाद गाइज़ यहाँ पर आप जो है इस एप्लीकेशन में आप जो अपने ticket को देखना चाहते हो तो यहाँ पर ट्रिप्स ऑप्शन पर जैसे आप क्लिक करोगे तो आपने जो ticket book करा वो यहाँ पर ticket की डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगी और इसके अलावा आपके मोबाइल पर मैसेज भी आ जाएगा जहाँ पर आपने ट्रेन की जो है डिटेल्स आप देख सकते हो। यहाँ पर train ticket book यहाँ पर इस तरीके से मैसेज आपको शो करेगा। तो गाइज़ कुछ इस तरीके से आप जो है confirm ticket app से आप बड़ी आसानी से train ticket book कर सकते हो।